अन्य शिलालेखों, प्रशस्तियों, आदी से ये उजागर हुआ है कि विक्रम की चौथी, आठवी, बारवी और सोलवी सदी में इस तिर्थ का जिरणोधार हुता रहा है अठवी और उन्नीसवी सदी में भी इस तिर्थ का जिरणोधार हुआ है पुनपुनः जिरणोधार का एक मूल कारण मुगलों का आक्रमन रहा है विदेशी धर्मांद शक्तियों ने आर्य भुमी की पश्यमी सिमा से कई बार आक्रमन कर हमारे मंदिर और मुर्तियों को द्वस्त किया है परंतु वे हमारी आस्था और भक्ति को द्वस्त नहीं कर सके बल्कि हमारे पुरुखों के समर्पन और सर्वस्व न्योचावर करने की भावना की कारण ये तिर्थ और भी भव्यबन कर उपने स्वर्णिम युग देखा है सितम मुगलों का सहा है ये शाषन जजहर युग में बुलन्दी पर लेहरा है कभी के सर कुम कुम से कभी अपनों के लहू से हुआ इतिहास अंकित सुन है राहर पहलू से क्याग समरपन की अशिगा था लिख गय कई विकान अथे श्री जीरावला भुतान अथे श्री जीरावला भुतान मत शेही दिना बनाद रुक्ता